हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज मैं अंडे की सब्ज़ी बना रही हूँ जो कि बहुत ही टेस्टी बनी है। तो चलिए इसे बनाते हैं, जिसके लिए मैंने अंडे ले लिए हैं। इसको हम बॉईल करेंगे, जिसके लिए मैंने पानी गर्म किया है। इसे गर्म पानी में डालेंगे एक एक करके। अगर आपको हाथों से दिक्कत होती है तो आप किसी करछी से डाल सकते हैं। मैं इसको हाथों से आराम से डाल लेती हूँ। इसको गर्म पानी में ही डालना है, ठंडे पानी में अगर आप डालेंगे तो ये क्रैक हो सकते हैं। तो गर्म पानी में आपको ये दिक्कत नहीं होगी और आराम से ये अंडे उबल जाएंगे। सारे अंडे मैंने डाल दिए हैं और मीडियम फ्लेम पे इसे 10 मिनट के लिए मैं इसको बॉईल कर लूँगी। इधर मैंने ती-, तीन मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, तीन मिर्च लिए हैं हरी मिर्च, दो प्याज लिए हैं, कुछ लहसुन की कलियां और ये अदरक लिया है। इन सबको मैं धो के चॉप कर लेती हूँ। ये देखिए मैंने ग्रेट किया है, प्याज को मैंने ग्रेट किया है, टमाटर का पेस्ट बना लिया है और ये मिर्च को बारीक काट लिया है। साथ ही साथ अदरक को भी मैंने ग्रेट किया है और लहसुन को बारीक काट लिया है। इधर ये चेक करते हैं दस मिनट के बाद ये हो चुका है। इन सबको हमने छील लिया है। छीलने के बाद अब हम साइड में मसाले ले लेते हैं। मसाले मैं बहुत ही कम लूँगी, जिसके लिए मैंने सिर्फ एक छोटे चम्मच से धनिया पाउडर लिया है और साथ ही साथ हम इसमें डालेंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर, ये छोटे चम्मच से ले रही हूँ मैं। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ मैं इसमें। लाल मिर्च ध्यान से डालें, अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्च थोड़ा कम भी डाल, डाल सकते हैं। और इसके बाद हम अपने स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। बस इतने ही मसाले मैंने लिए हैं और सब्जी बहुत ही टेस्टी बनती है। ये कस्तूरी मेथी ले ली है मैंने थोड़ी सी, कस्तूरी मेथी ऑप्शनल है, अगर आप डालते हैं तो सब्जी का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। इधर मैंने सरसों का तेल गरम किया है। अभी इन अंडों को मैं फ्राई कर लूँगी। मैं शैलो फ्राई कर रही हूँ, आप चाहें तो डीप फ्राई कर सकते हैं। और अगर आपको अंडों में कलर चाहिए तो तेल में आप थोड़ी सी हल्दी मिला सकते हैं, जिससे अंडों का कलर येलो हो जाएगा। लेकिन मैं हल्दी नहीं मिला रही हूँ, मैं नॉर्मल ही इसको शैलो फ्राई कर रही हूँ। मीडियम फ्लेम पे इसे आराम से पलटा लेंगे। बहुत ही जल्दी बन जाती है, सिंपल है और बहुत ही टेस्टी भी है। ये देखिए इसको पलटाते रहेंगे। ये देखिए इसको ज़्यादा नहीं तलना है, ज़्यादा तलने से ये चुई हो जाती है। तो हल्का सा ही जैसे इसके ऊपर कलर आता है इसे हम निकाल लेंगे। इस तरीके से मैंने सारे अंडे निकाल लिए हैं। अब हम इसी में थोड़ा सा सरसों का तेल लेके, बहुत ही हल्का तेल लिया है मैंने, सिर्फ एक चम्मच तेल लिया है। और इसमें मैंने एक तेज पत्ता, दो लौंग और जीरा डाल दिया है। जीरा होने के बाद मैं इसमें बारीक कटा हुआ लहसुन डाल रही हूँ। लहसुन को भूनना बहुत ज़रूरी है, पहले लहसुन ही डालेंगे। लहसुन भूनने से सब्जी का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। तो थोड़ी देर इसे भून लेंगे हम एक से दो मिनट के लिए। लहसुन भुन गया, मैंने इसमें ग्रेट किया हुआ अदरक डाल दिया है। साथ ही साथ हम इसमें ग्रेट किया हुआ प्याज भी डाल देंगे। प्याज को ग्रेट ही करना है, अगर ग्रेट नहीं करेंगे तो जो सब्जी है वो थोड़ी सी पतली बनेगी ग्रेवी। इसको पीसना नहीं है, इसको ग्रेट ही करेंगे। तो इसको हम भून लेंगे अच्छे से। गैस की फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे। लो फ्लेम पे प्याज को भूनेंगे गाइस। आप देख सकते हैं तेल मैंने कितना कम लिया है। ये आप वेट लॉस में भी खा सकते हैं, इस तरीके की सब्जी बहुत ही टेस्टी लगती है।
ये देखिए प्याज का कलर बिल्कुल चेंज हो गया है। इस कलर का प्याज हो जाए अगर तो फिर ये भुन चुका है। इसमें हम डालेंगे अब टमाटर। जो टमाटर का हमने पेस्ट बना रखा था वो इसमें डाल देंगे। थोड़ा सा हम पानी भी डाल देंगे। गैस की फ्लेम अप कर देंगे मीडियम और इसे हम टमाटर को अच्छे से भून लेंगे। थोड़ी देर टमाटर को भूनना है बस, एक से दो मिनट के लिए। ये देखिए टमाटर भुन चुका है। अब हम इसमें मसाले डाल लेंगे जो हमने मसाले लिए थे। थोड़ा सा इसमें पानी डाल लेंगे मसालों को भूनने के लिए ताकि मसाले जले नहीं। साथ ही साथ हम इसमें हरी मिर्च भी डाल देंगे कटी हुई। हरी मिर्च आप कम भी ले सकते हैं। इसको मिला लेंगे अच्छे से। मसालों का भूनना बहुत ज़रूरी है। मसाला आप अगर अच्छे से भूनते हैं तो ही सब्ज़ी अच्छी बनेगी। अगर मसाला भूनेंगे नहीं तो सब्ज़ी आपकी अच्छी नहीं बनेगी। इसीलिए मसालों को भूनना बहुत ज़रूरी है। गैस की फ्लेम बिल्कुल मीडियम पे है और इसे मसालों को हम जब तक भूनेंगे जब तक ये ऐसा ना हो जाए, बिल्कुल बर्तन से अलग हो जाए, मसाला सेपरेट होने लगे, इसका मतलब ये मसाला भुन चुका है। अब हम इसमें ग्रेवी मैनेज कर लेंगे। मैं एक कटोरी इसमें पानी डाल रही हूँ। अगर आप कम ग्रेवी रखते हैं तो कम डाल सकते हैं, ज़्यादा ग्रेवी चाहिए तो आपको प्याज और टमाटर की मात्रा ज़्यादा करनी पड़ेगी। तो मैंने एक कटोरी पानी डाल दी है। ये देखिए, अब हम इसको थोड़ी देर उबाल लेंगे। एक बॉयल आने के बाद अब हम इसमें जो हमने अंडे फ्राई करके रख रखे हैं वो डाल देंगे इसमें। इसको आप रोटी, चावल, पूरी किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगती है ये खाने में। अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा गाइस, ताकि आपके पास मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन आते रहें और बेल आइकन का बटन दबाना ज़रूर प्रेस करें। इसको हम हल्के हाथों से मिला लेंगे और इसको हम मीडियम फ्लेम पे 10 मिनट के लिए पकने देंगे। ये देखिए हो चुका है ये, गैस को बंद कर देंगे। बहुत ही टेस्टी बनी है ये सब्ज़ी, खाने में बहुत ही अच्छी लगती है। आप इस तरीके से बना के देखना और मुझे कमेंट करके बताना गाइस कैसी लगी। देखिए, thanks for watching.